चिलोद में आधी रात को दो पक्षों में पथर बाजी छाबनी में तब्दील हुआ इलाका पुरानी रंजिश को लेकर हुआ जगडा शेवपरी जुले के फिजिकल थानों शेतर के चिलोद में आधी रात को एक ही समुदाय के दो पक्षों में पुरानी रंजिश को लेकर करीब एक घंटे तक दोनों पक्षों की तरफ से पथरबाजी होती रही जुरान महले में दहशत का माहूल देखने को मिला सम्वेदाशिल मामला होने पर तुरंती पुलिस अदिक्षक रगवणश सिंग भदौरिया भारी पुलिस बल को लेकर मौके पर पहुचे और रिस्ति पथरबाजी की घटना सामने आई है पुलिस ने मौके पर पहुचकर पथरबाजी को शांत कराए और इस्तिति को ने अंत्रित किया अभी कोई घायल सामने नहीं आया है पुलिस ने जाज शुरू कर घटना में शामिल लोगों की दलाश शुरू कर दी सरे क्या बबाद हुआ है आज अभी त्री प्लिस वर्श को आना पड़ा है यह फिजिकल थाने के लोर एजिया है जिसमें की दो पक्षा आपस में ही यह लर गए हैं हाँ पे मुस्मिन पक्ष के कुछ लोग यह अपराते हैं दोनों पराणी के रंजिश है इनके दोनों के सब्सक्राइब कर रहे हैं अभी पुस्ताच कर रहे हैं कितने लोग अभी हम लोग मोके पे हैं मैं अभी मोके देख रहा है कोई घायल है उसको भी फोजराओं को आके रिपोट करें गारी में जो है मारी पास खरेगी है इसको में प्राणी रंजिश है लोग के बीज में कोई प्रणा सर्कुर राइदी कारेक्रम नहीं लिए